Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज हम लोग जैसे कि पर्यावरण पाँच चैप्टर पाँच, पर्यावरण एवं इसके संसाधन जो चैप्टर चल रहा है, उसमें इंट्रोडक्शन वीडियो पहले ही हो चुका है, जिसमें बताया गया है आप लोग के कि पर्यावरण क्या होता है और इकोलॉजी एंड इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, इकोसिस्टम किसको कहते हैं, इको इकोसिस्टम किसकी इकाई है। और इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि पारिस्थितिकी में जीव, जीवधारियों एवं उनके संगठनों के बीच जो एक संबंध स्थापित होता है उनको तीन लेवल्स में बांटा गया है। पारिस्थितिकी मतलब होता है इकोलॉजी के, इकोलॉजी में जिन जीवधारियों के मीन्स जितने हम सब हैं, हम इंक्लूडिंग मतलब ह्यूमन से लेके जितने भी संसार में जीव जंतु हैं उन सभी को का एक उनके संगठनों के बीच में एक जो पारस्परिक जो इंटरकनेक्शन है उनको तीन लेवल में बांटा गया है। जो फर्स्ट वाला लेवल है Individual Level, निजी स्तर, उसके बारे में जानेंगे। तो निजी स्तर यानी Individual लेवल्स में सबसे पहले क्या आता है जो सबको प्रभावित करता है, पेड़ पौधे प्राणियों पर सबका जो प्रभाव होता है, जो अबायोटिक होते हुए भी उनके बिना जीना असंभव है और वो एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्शन में रहते हैं। उनमें से आता है प्रकाश, ह्यूमिडिटी यानी कि लाइट, ह्यूमिडिटी आर्द्रता, तापक्रम यानी कि टेम्परेचर। ये तीनों बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं इंसान की, इंसान या फिर बहुत सारे जीवधारियों को उनके रंग रूप, उनके आवास प्रवास और उनके अनुकूलन पर। ठीक है, तो सबसे पहले आता है प्रकाश। जैसे आपके स्क्रीन पे दिख रहा है लाइट, लाइट का क्या प्रभाव होता है और लाइट के अकॉर्डिंग कैसे रहते हैं जीवधारी, मतलब जितने भी प्रकार के इंक्लूडिंग ह्यूमंस भी। तो जिस तरह की पारिस्थितिकी के, पारिस्थितिकी के यानी कि इकोसिस्टम का एक प्रमुख जो अजैविक कारक है उसका नाम है प्रकाश। अजैविक मतलब अबायोटिक्स है, उसका जो कारक है वो है लाइट। लाइट में सबसे पहले क्या होता है कि हरे जो जितने भी हरे पेड़ पौधे हैं वो अपने प्रकाश संश्लेषण यानी फोटोसिंथेसिस के माध्यम से अपना खाना तैयार करते हैं, अपना भोजन बनाते हैं और जिस पर पूरा संपूर्ण जगत मतलब जितना भी हमारा विश्व है उन्हीं पर डिपेंडेंट करता है, चाहे वो अनाज की खेती हो चाहे वो पेड़ पौधे हो। पेड़ पौधों की वजह से ही पृथ्वी का इकोसिस्टम बरकरार है, नहीं तो जितनी जल्दी इकोसिस्टम में डिस्टर्बेंस किसकी वजह से आ रहा है, पेड़ पौधों की कमी की वजह से आ रहा है। तो प्रकाश में सबसे पहले उनकी जो प्रकाश की लंबाई यानी जहाँ पर जितनी ज़्यादा धूप हो उनकी लंबाई यानी उनका वेवलेंथ, उनकी कितनी तीव्रता से हो रहा है, फ्रिक्वेंसी कितनी है प्रकाश की, वो कितने टाइम पीरियड तक रहता है उस जगह पर, वो सबसे वहाँ के इकोसिस्टम को बहुत अधिक प्रभावित करता है। प्रकाश संश्लेषण के कारण ही वाष्पोत्सर्जन एंजाइम्स की क्रिया होती है। उसके बाद प्रकाश अनुवर्तन यानी फोटोट्रॉपिक के कारण ही प्रकाश संश्लेषण यानी प्रकाश के कारण ही फोटोट्रॉपिक गति होता है, मतलब जिधर प्रकाश के, जिधर प्रकाश आता है उसी के अकॉर्डिंग में पेड़ पौधे बढ़ते हैं, उसी के अनुसार उसी के ही अकॉर्डिंग में पेड़ पौधे बढ़ते हैं, फूल खिलते हैं, हार्मोन्स की क्रिया होती है, जल का अवशोषण होता है और बहुत सारी इससे क्रियाएँ प्लांट्स की एक्टिविटी होते रहती है। तो इससे पेड़ लाइट बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। सब पौधे अधिकतम प्रकाश पाने के लिए विभिन्न प्रकार का अनुकूलन तैयार करते हैं। आप बहुत सारे ऐसे पौधों को देखे होंगे जो बहुत ज़्यादा हाइट में लंबे लंबे, क्यों हाइट में लंबे लंबे होते जाते हैं? क्योंकि वो चाहते हैं कि मुझे अधिक प्रकाश मिले, अधिक प्रकाश मिले और जिसके कारण वो अपना खाना स्वयं तैयार कर सकें, इसके कारण उनकी हाइट भी बढ़ती जाती है। तो प्रकाश को अधिक पाने के लिए वो लोग अपना ही एक अनुकूलन तैयार करते हैं। उसी तरह से बहुत सारे ऐसे जीवधारी हैं जो प्रकाश की ही क्रियाओं में, जैसे प्रकाश के कारण ही वो लोग क्या करते हैं, उनका अपना एक विशेष रंग होता है, विशेष रचनाएँ होती है। जैसा आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, यहाँ पर नीचे वाले स्टेंजा में दिख रहा है कि प्रकाश के स्थलीय प्राणियों में रंग एवं विशेष रचनाओं को भी वितरण को भी प्रभावित करता है, चाहे आँखों का कलर हो चाहे अन्य संवेदी अंगों का कलर हो, तो इससे प्रकाश के ऊपर पूरी तरह से डिपेंड रहता है। इवन पक्षियों के जो प्रकाश के कारण ही उनकी प्रजनन क्रियाओं का रंग में परिवर्तन, उसी तरह से उनकी सुरक्षात्मक जितना मतलब कि जितना उनका सेफ वो किस तरह से सेफली जिस तरह से प्रकाश के कारण ही फील करते हैं अपने प्रवास जहाँ पर लोग रहते हैं उसको भी प्रकाश प्रभावित करता है। जैसे कि आप उदाहरण में यहाँ पर तिलचट्टा पतिंगा दिया गया है, चमगादड़ दिया गया है, ये सब रात में क्रियाशील होते हैं। इनके ऊपर यदि लाइट ज़्यादा सूर्य किरणें पड़े तो ये लोग रह नहीं पाएंगे। तो ये क्या ज़्यादा सर किस समय क्रियाशील रहते हैं, ये रात के समय क्रियाशील रहते हैं। जो कि मधुमक्खियाँ हैं, जो हनी बीज हैं, वो कहाँ क्या करती हैं, वो सूर्य की की ओर या उससे विपरीत दिशा में नहीं उड़ती हैं क्योंकि उनको प्रकाश चाहिए। तो ये इनके अनुकूलन वो अपना प्रवास तैयार करते हैं, अपने रहने का तरीका तौर तरीका बदलते हैं। उसके बाद है उनके कोनिक दिशा में उड़ती रहती है। जैसे उसी तरह से लोकस्ट एक प्रकार का अफ्रीकी और एशियाई कीट होता है जो बादलों के पीछे जो सूर्य के छुपने के बाद वो उड़ना बंद कर देता है। उसी तरह से जलीय जीव भी कहाँ रहते हैं, जलीय जीव जितने होते हैं समुद्री जीव, वो लोग प्रकाश के पानी के ऊपरी सतह में ही रहते हैं, समुद्र के ऊपरी सतह में ही रहते हैं और वहीं पर रह के अपना जो ऊपरी सतह में जितने भी पेड़ पौधे उगते हैं ना, जो वो वही वहीं पर अपना उनसे भोजन प्राप्त करते हैं। तो लोग ऊपरी सतह में ही रहते हैं और उनसे ही अपना भोजन लेते हैं। उसी तरह से गहरे समुद्र में पाए जाने वाले बहुत सारे ऐसे जो जंतु होते हैं जिनमें बायोल्यूमिनेंस पाया जाता है। बायोलुमिनेंस क्या होता है कि बायोलुमिनेंस ऐसा एक प्रतिक्रिया होती है जो उनके शरीर में, आपने जुगनू को देखा होगा कि जुगनू के शरीर से खुद एक प्रकाश निकलता है, तो ये एयर में हमारे धरती पर रहने वाला है। और बहुत सारे ऐसे समुद्र में भी जंतु होते हैं जो अपने शरीर से एक रासायनिक प्रतिक्रिया के फलस्वरूप उनके शरीर में एक ऐसी रासायनिक प्रतिक्रिया होती है जिसके कारण उनके शरीर का एक पार्ट चमकने लगता है।
तो वो अपने प्रकाश के माध्यम से आकर्षित करते हैं। मरुस्थलीय पौधे जैसे होते हैं, नागफनी, कंटीली झाड़ियाँ आदि में आदि की पत्तियाँ क्या होती है, कांटों में बदल जाती हैं। मटर, लौकी आदि की जो पौधों की पत्तियाँ होती हैं वो प्रकाश पाने के लिए ही टेंड्रिल उसमें आ जाता है। तो यहाँ प्रकाश के बारे में बताया गया है। अब लोग नेक्स्ट आते हैं आर्द्रता के बारे में। तो आर्द्रता किस तरह से प्रभावित करता है, हम लोग क्या जानते हैं आर्द्रता किसको कहते हैं, इससे हम लोग सभी परिचित हैं कि जितने वायु में जितने जलवाष्प की मात्रा होती है उसको हम लोग उस वायु का, उस जगह का आर्द्रता कहा जाता है। वायुमंडल में आर्द्रता यानी ह्यूमिडिटी बहुत पेड़ पौधों को बहुत अधिक प्रभावित करता है। जहाँ जितनी आर्द्रता होगी वहाँ पर वाष्पोत्सर्जन की क्रिया कम होगी, यानी जहाँ तो उससे उसको अकॉर्डिंग वहाँ के पौधों के आकार और संरचना में भी बहुत ज़्यादा चेंजेज आएंगे। उसी तरह से बहुत सारे ऐसे पौधे होते हैं जिनका जहाँ पर एयर में जलवाष्प की मात्रा कम होती है यानी आर्द्रता कम होती है, तो उस अकॉर्डिंग में वहाँ पर के पेड़ पौधों के आकार और उनके संरचना और उनके अनुकूलन भी उन्हीं के अकॉर्डिंग तैयार होते हैं। जैसे कि जहाँ पर शुष्क वेदर हो, शुष्क मौसम हो, जैसे यहाँ बताया गया है कि वर्षा के वनों में प्राणी, वर्षा के वनों में प्राणी नमी नमी से संतृप्त वायु वाले स्थानों में ही पर ही निवास करते हैं, और जबकि मरुभूमि के जंतु शुष्क वायु में रहते हैं। उसी तरह से तापक्रम एवं नमी का परस्पर एक जो कनेक्शन होता है, एक रिलेशन होता है, वो है कि गर्म आर्द्र, गर्म एवं आर्द्र क्षेत्रों के जो पक्षी होते हैं एवं स्तनपायी गहरे रंग के होते हैं। तो जि, जि, जैसा कि आर्द्र क्षेत्र के जो प्राणी होते हैं वो गहरे रंग के होते हैं, जबकि शुष्क ठंडे क्षेत्रों के प्राणी हल्के रंग के होते हैं। हम जो हम लोग जानते ही हैं कि जहाँ पर जितना ज़्यादा आर्द्रता और टेम्परेचर के अकॉर्डिंग वहाँ के लोगों का कलर भी अलग होता है, इवन जीव जंतुओं का भी। उसी तरह से सिल्वर फिश है, लेप्सिमा सेक सैक्रीना है, उनकी प्रजनन क्रिया भी 85 टू 90 परसेंट प्रतिशत आर्द्रता वायुमंडल में रहने पर ही होता हो सकता है। यदि 70 परसेंट से कम होता है तो वो लोग इनके बच्चे मरने लगते हैं। उसी तरह से सेटसी जो मच्छर, सॉरी सेटसी जो फ्लाई होती है, मक्खी जिसका कहा नाम दिया गया है, वो 88 परसेंट से अधिक आर्द्रता होने पर भोजन का भोजन ही नहीं करती है। तो आर्द्रता भी बहुत अधिक जीवधारियों पर बहुत अधिक प्रभाव प्रभावित करता है। उसके बाद आता है टेम्परेचर। पर्यावरण का एक मुख्य जो कारक होता है वो है टेम्परेचर। ये हम सभी जानते हैं कि पेड़ पौधे हम जंतु इससे बहुत अधिक प्रभावित रहते हैं। सजीव क्या करते हैं कि वो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर वेरिएशन में नहीं जीवित रह सकते हैं। अब जैसे मान लीजिए कि आज यहाँ पर ट्वेंटी डिग्री टेम्परेचर है, एक सपोज़ करिए, और यदि अचानक से थर्टी डिग्री बढ़ जाए एक ही रात में, तो वो इतना ज़्यादा ये टेम्परेचर वेरिएशन को सजीव नहीं झेल पाता, क्योंकि वो उनके मेटाबॉलिज्म क्रियाओं को बहुत अधिक प्रभावित करते हैं। तो एक बहुत कम तापमान परिवर्तन पर ही एक सजीव जीवित रह सकता है, क्योंकि उनके मेटाबॉलिज्म को बहुत प्रभावित करते हैं। अधिक तापमान पर जाने पर जीवन यापन एवं उनके आहार व्यवहार के लिए बहुत ज़्यादा उनके शरीर में भी परिवर्तन।
की ज़रूरत होती है। जैसे ध्रुवीय भालू होता है, वो ठंडे क्षेत्रों में तो रहता है, ठंडी ध्रुवीय बहुत ज़्यादा वहाँ पे तो बर्फ़ होती है तो शीत ऋतु में वो क्या करता है कि शीत निष्क्रियता करता है, यानी कि वहाँ पर वो शीत ऋतु में आराम से छुप छाप, छुप के बैठ जाते हैं। उसी तरह से कुछ शीत ऋतु के जो प्राणी होते हैं, जो कुछ पक्षी होते हैं, वो ठंडे क्षेत्रों से गर्म क्षेत्रों में प्रवास करने चले आते हैं। यानी प्रवास मीन्स क्या कि वो कुछ समय के लिए इधर आ जाते हैं। जैसे कि साइबेरिया के सारस पक्षी जो है वो कितना दूर है साइबेरिया, वहाँ से वो लोग भारत में यानी हमारे इंडिया में भरतपुर पक्षी उद्यान में आते हैं। सामान्य वृद्धि एवं विकास के लिए सजीवों को भी एक अनुकूलन यानी ऑप्टिमम टेम्परेचर की ज़रूरत पड़ती है। ज़्यादा टेम्परेचर होने से क्या होगा कि वहाँ पर सजीवों के लिए अनुकूलन नहीं मिलेगा, तो उनके जो एनवायरनमेंट है उसके अकॉर्डिंग बहुत सारे ऐसे चेंजेस भी आने लगेंगे। स्थलीय जंतु जैसे गर्म प्रदेशों के में वो किस तरह से वृद्धि करते हैं, वो बसंत ऋतु के समय से जो आरंभ होता है उनका, वो अपने संतानों की वृद्धि करते हैं, वो ग्रीष्म ऋतु के में ही अधिकतम तक चल सकता है। इससे ज़्यादा ग्रीष्म ऋतु ज़्यादा आ जाए, मतलब ज़्यादा टेम्परेचर आ जाए, तो वो लोग उनका जो प्रजनन है वो बंद हो जाता है, अपना वृद्धि कम करते हैं। जबकि उष्णकटिबंधीय जो जंतुओं होते हैं उनकी जो अधिक वृद्धि होती है, अधिकतम वृद्धि कब होती है, बसंत ऋतु में ही आती है और ग्रीष्म ऋतु आते आते तक बहुत ज़्यादा घट जाती है। पौधों एवं प्राणियों में भी इसी तरह से है, उनको भी वितरण, पौधों और प्राणियों के वितरण को भी तापमान बहुत अधिक प्रभावित करता है। यानी कि तापमान बहुत कम भिन्नता या नैरो रेंज को ही बर्दाश्त करने वाले प्राणी किसी भी विशेष क्षेत्र में सिमट कर रह जाते हैं। जैसे कि कोनधारी वृक्ष, साइकस, पाइन हिमालय के उच्च स्थानों पर, कंटीली झाड़ियाँ नागफनी मरुभूमि के हुंग में, हंगुल में, हिरन हिमालय की तराई में और बाघ और चीता मैदानी भागों में पाए जाते हैं। क्योंकि ये टेम्परेचर वेरिएशन के कारण वैसा वो लोग अपना एडोप्टेशन तैयार कर रखे हैं, अपने शरीर का वैसा ही अनुकूलन तैयार कर रखे हैं। ठीक है, तो ये हुआ निजी निजी स्तर। निजी स्तर पर किस तरह से पेड़ पौधे, मतलब इकोसिस्टम के अंतर्गत किस तरह से पेड़ पौधे अपना अनुकूलन तैयार करते हैं, यहाँ पर ये बताया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने लिखा नहीं आप लोगों के लिए क्योंकि हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है और हर एक पॉइंट को समझना पड़ेगा कि किस तरह से क्या प्रभावित करता है और कहाँ कहाँ प्रभावित करता है। ठीक है, और मुझे लगता है कि इसके बाद हम लोग आएंगे पॉपुलेशन लेवल क्या है जो सेकंड है, आबादी स्तर, यहाँ पे जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, और उसके बाद हम लोग आएंगे कम्युनिटी लेवल। तो वो आबादी स्तर क्या होता है, कम्युनिटी लेवल क्या होता है, इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे ताकि आप इस निजी स्तर को अच्छे से समझ सकें। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक अपना ध्यान रखिए और ठीक से स्टडी करिए। कुछ दिक्कत होने पे आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Okay, bye bye, thank you.